वेलकम स्टूडेंट्स, प्रवास प्रकार, कारण और परिणाम, कक्षा बारह, भूगोल, Book-2 के अंतर्गत आज हम अध्ययन करते हैं प्रवास का। तो प्रवास का क्या अर्थ है? प्रवास का अर्थ होता है किसी एक निवास स्थान को छोड़कर लंबी अवधि के लिए या हमेशा के लिए दूसरे स्थान पर जाकर निवास करना। मान लीजिए कि एक ही स्थान है और लोग अपना इस निवास स्थान को छोड़कर दूसरे स्थान पर चले जाते हैं, तो ये निवास जो है बदलकर लोग या तो लंबी अवधि के लिए इस स्थान पर आके बस जाते हैं या हमेशा के लिए यहाँ पर बस जाते हैं। तो इस प्रकार का जो जो प्रक्रिया है उसको हम प्रवास कहते हैं। तो यहाँ पर हम प्रवास को समझने के लिए दो स्थानों का प्रयोग करते हैं, एक तो एक स्थान ये और एक स्थान ये। तो जहाँ पर लोग आते हैं, जहाँ पर लोग आते हैं प्रवास करके, माना ये स्थान है, यहाँ पर लोग यहाँ आ जाते हैं, तो ये आप्रवास कहलाता है, कहलाता है। ये प्रवास क्या कहलाएगा? जहाँ पर लोग अब आते हैं, प्रवासी आते हैं, वह स्थान क्या कहलाएगा, वह प्रक्रिया क्या कहलाएगी? आप्रवास करना। और जहाँ से लोग जो हैं दूसरे स्थानों को जाते हैं, जिस स्थान को छोड़कर लोग जाते हैं, तो इस प्रकार की घटना जो है ये क्या कहलाएगी? उत्प्रवास की घटना, उत्प्रवास की घटना कहलाती है। और ऐसे लोगों को हम उत्प्रवासी कहते हैं। और ये लोग जो यहाँ पर आते हैं प्रवास के लिए, किसी स्थान पर आते हैं, तो उनको हम आप्रवासी कहते हैं। तो मुख्यतः प्रवास की यहाँ पर चार धाराएं देखने को मिलती है। प्रवास की धाराओं के अंतर्गत चार धाराएं मिलती है। एक तो गांव से गांव की ओर, दूसरी धारा है शहर से शहर की ओर, तीसरी धारा है गांव से शहर की ओर, और अंतिम धारा है शहर से गांव, शहर से गांव। तो उस गांव से गांव, गांव से गांव की ओर जो प्रवास होता है वो मुख्यतः भारत में जो है एक गांव से दूसरे गांव तक, एक गांव से दूसरे, एक उसका नज़दीकी गांव ये हो सकता है। तो यहाँ पर जैसे लड़कियां जो है निवास, निवास स्थान जो है विवाह के बाद जो है निवास स्थान बदल देती है, तो जो ज़्यादा दूरी तक ये प्रवास नहीं होता, एक गांव से उसके नज़दीकी दूसरे गांव की ओर जो है ये प्रवास होता है। तो गांव से गांव की ओर प्रवास। और दूसरी, दूसरा जो प्रकार है प्रवास का वो है शहर से शहर। लोग छोटे शहर को छोड़ के बड़े शहर में चले जाते हैं क्योंकि वहाँ पर रोज़गार, शिक्षा इत्यादि की बेहतर सुविधाएं होती हैं, या अनेक कारणों से व्यापार के लिए या रोज़गार के लिए अपना रोज़गार शहर छोड़ के उसी के समकक्ष दूसरे शहर में चले जाते हैं। तो शहर से शहर की ओर प्रवास की ये दूसरी धारा है। तो तीसरा जो प्रकार है प्रवास का वो है गांव से शहर। तो भारत में मुख्यतः सबसे अधिक होने वाला प्रवास जो है गांव से शहर की ओर होने वाला प्रवास है। तो तीसरी धारा जो प्रवास की है वो है गांव से शहर की ओर प्रवास। तो मूलतः गांव से लोग चले जाते हैं शहर की ओर।
ठीक है, गाँव से शहर की ओर चले जाते हैं, क्योंकि गाँव में मुख्यतः रोज़गार, शिक्षा, मनोरंजन आदि का अभाव पाया जाता है। तो क्योंकि शहरों में ये सारी सुविधाएँ पाई जाती हैं तो लोग गाँव को छोड़ के शहर की ओर चले जाते हैं। तो गाँव से शहर की ओर प्रवास, तो प्रवास की तीसरी धारा हो गई। और अंतिम है शहर से गाँव, शहर से गाँव की ओर प्रवास, शहर से गाँव की ओर प्रवास। तो ये जो प्रवास है, शहर से गाँव की ओर प्रवास जो है, मूलतः अगर कोई व्यक्ति शहर में निवास करता है तो वो अंत में रिटायरमेंट के बाद कहाँ आना चाहेगा? अपने मूल निवास स्थान में। तो भारत में लोग जब लंबी अवधि तक जो है शहरों में निवास करते हैं रोज़गार के लिए या शिक्षा के लिए, और फिर अंत में रिटायरमेंट के बाद वे अपने मूल स्थान पर वापस आ जाते हैं। तो इस प्रकार का जो प्रवास होता है वो मुख्यतः शहर से गाँव की ओर होता है। तो ये प्रवास की चौथी धारा हो गई। तो मुख्यतः प्रवास की चार धाराएँ हैं। पहला गाँव से गाँव की ओर, जो कि मुख्यतः विवाह के उपरांत महिलाओं में देखने को मिलता है। दूसरा है शहर से शहर की ओर प्रवास, रोजगार, बेहतर शिक्षा की चाह में लोग एक शहर को छोड़ के जब दूसरी शहर की ओर चले जाते हैं। और गाँव से शहर की ओर तो सबसे अधिक जो प्रवास होता है वो गाँव से शहर की ओर होता है, मुख्यतः भारत के अंदर, और विशेषकर गाँव से शहर की ओर प्रवास होता है। तो अंतिम जो प्रकार बताया या धारा बताई प्रवास की, वह शहर से गाँव की ओर। तो रिटायरमेंट के बाद लोग जो है अपने मूल गाँव में आना चाहते हैं, तो इस प्रकार का प्रवास शहर से गाँव की ओर होता है। तो ये चौथी धारा होगी प्रवास की। तो प्रवास के अब हम जो है कारणों का अध्ययन करते हैं। यहाँ पर प्रवास के क्या कारण हैं? तो अब मूलतः जो प्रवास के जो कारण हैं वह मुख्यतः प्रवास के कारकों की वजह से है। तो प्रवास के क्या क्या कारण हो सकते हैं? तो अनेक ऐसे कारक हैं। यहाँ पर मुख्यतः दो कारक हैं प्रवास के, जिसके कारण भारत के अंतर्गत प्रवास होता है लोगों का। तो मुख्यतः हम इनको प्रवास के कारक कहते हैं। तो प्रवास के दो कारक हैं। पहला कारक है अपकर्ष कारक, दूसरा है प्रतिकर्ष कारक। तो पहला हम जो है यहाँ पर प्रतिकर्ष कारकों का अध्ययन करते हैं। पहले हम सुविधा की दृष्टि से, समझने की दृष्टि से प्रतिकर्ष कारकों का अध्ययन करते हैं, फिर उसके बाद हम दूसरे नंबर पर रखेंगे यहाँ अपकर्ष कारकों को। तो पहले हम अध्ययन करते हैं प्रतिकर्ष कारकों का। तो प्रतिकर्ष कारक किसे कहते हैं? ऐसे कारक जो लोगों को अपना निवास स्थान छोड़ने के लिए मजबूर करते हैं। तो ये बात कही गई है कि जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गाद्यपि गरीयसी, यानी कि जननी जन्मभूमि जो होती है वह स्वर्ग से भी सुंदर है, यानी लोगों को अपना निवास स्थान सबसे अच्छा लगता है। चाहे व्यक्ति कहीं भी चले जाए, अपना निवास स्थान छोड़ने के लिए वह जो है नामंजूर होता है, उसको अच्छा नहीं लगता अपने स्थान छोड़ना, क्योंकि वो उस स्थान से बहुत ही जुड़ाव महसूस करता है। तो ऐसे कारक जो लोगों को अपना निवास छोड़ने के लिए मजबूर करते हैं तो ऐसे कौन से कारक हो सकते हैं जो लोगों को अपना निवास स्थान छोड़ने के लिए मजबूर करते हैं? तो ऐसे कारकों को हम प्रतिकर्ष कारक कहते हैं यहाँ पर। तो पहला है जो है रोज़गार का अभाव, यानी कि जिस स्थान पर व्यक्ति रह रहा है वहाँ पर अब रोज़गार का नितांत अभाव होना, यानी कि वहाँ पर रोज़गार के अभाव होने से उसकी रोजी रोटी या भरण पोषण का जो है सवाल हो जाना। तो इस प्रकार से जो है रोज़गार का अभाव होना, नितांत अभाव होना एक महत्वपूर्ण प्रतिकर्ष कारक है, जिसके कारण लोग अपना निवास स्थान छोड़ने के लिए मजबूर हो जाते हैं। इसके अलावा बार बार प्राकृतिक आपदाएँ आना, जैसे बाढ़, सूखा, भूस्खलन आदि का बार बार आना, जिससे लोग जो है उनकी दिनचर्या प्रभावित हो जाए, उनका जो एक स्थान पर रहने का जो सुकून है वो जो है बार बार क्षतिग्रस्त होता है, तो इससे लोग परेशान होकर अपना निवास स्थान छोड़ने के लिए मजबूर हो जाते हैं। इसके अलावा शिक्षा, स्वास्थ्य सेवाओं का अभाव भी जो है महत्वपूर्ण प्रतिकर्ष कारकों के अंतर्गत आते हैं। तो ये तो हैं, ये तो कारक हैं प्रतिकर्ष कारक, जो व्यक्ति को अपना निवास स्थान छोड़ने के लिए मजबूर करते हैं। तो अब दूसरे जो कारक हैं उनको हम कहते हैं अपकर्ष कारक। तो ऐसे कारक जो अपनी ओर आकर्षित करते हैं, आकर अपकर्ष का मतलब हम यहाँ पर इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि अपकर्ष मतलब आकर्षित करना, अपकर्ष कारक जो आकर्षित करते हैं उनको हम अपकर्ष कारक कहते हैं या खींचते हैं। ऐसे कारक जो अपनी ओर खींचते हैं, आकर्षित करते हैं, वे अपकर्ष कारक कह, कहलाते हैं। तो वे कौन-कौन से कारक हैं जो लोगों को अपना निवास स्थान छोड़ने के लिए आकर्षित करते हैं? तो भारत में मूलतः में हमने बताया था कि लोग जो है गांव से शहर की ओर, गांव से शहर की ओर मुख्यतः प्रवास करते हैं। तो गांव को छोड़ के लोग शहरों की ओर अधिकांशतः जो एक तो मजबूरी के कारण जाते हैं, प्रतिकर्ष कारकों के कारण, और दूसरा है आपका ये जो है अपकर्ष कारकों के कारण जाते हैं। जैसे कि शहर के अंदर क्या होता है, बेहतर रोजगार के साधन उपलब्ध होते हैं, रोज लोगों की आमदनी अधिक हो सकती है वहाँ पर। मैं यहाँ पर हम जो है मुख्यतः ये समझने का प्रयास करेंगे कि लोग अपने मूल स्थान पर या गांव में जो है उनको मूलभूत आवश्यकताएं उनकी पूरी हो रही हैं, वहाँ पर उनको आवास भी उपलब्ध है, शिक्षा भी उपलब्ध है, जल, भोजन इत्यादि की व्यवस्था है, लेकिन फिर भी लोग जो है गांव को छोड़ के जो है शहरों की ओर आकर्षित होते हैं। तो इसका मतलब है कि वहाँ पर उनको बेहतर रोजगार के साधन उपलब्ध होने की आशा होती है, इसलिए वे जो है गांव छोड़ के शहर की ओर आकर्षित होते हैं। इसलिए वहाँ और इसके अलावा वहाँ पर उनको बेहतर स्वास्थ्य सेवाएं मिलती हैं, बेहतर शिक्षा के अवसर व मनोरंजन तथा यातायात के साधन उपलब्ध होते हैं। तो ये सब कारक जो हैं लोगों को गांव से शहर की ओर आकर्षित करते हैं। तो ऐसे कारकों को हम अपकर्ष कारक कहते हैं, जो लोगों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं या खींचते हैं। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।